हलो दोस्तो आज हम आपको बताते हैं आप अपने घर बेठे बेठे अपने मोबाइल से आप अपनी खेत अपनी जमीन कैसे नाप सकते हैं इसके लिए आपको मोबाइल में एक डाउनलोड करना पड़ेगा प्लेइस्टोर से तो सबसे अपने प्लेइस्टोर में जाते हैं और यह वाला मैंने इस्टॉल कर रखा है आप कोई भी एप इंस्टॉल करेंगे सभी लगबग जैसे यह कुछ ज्यादा अंतर है नहीं है जैसे यह इंस्टॉल होता है आप इसको ओपन कीजिए जैसे यह एप ओपन होगा यह काम करेगा आपके GPS लोकेशन के अधर पर तो इसके लिए आपको यहां ऊपर एक निशान बना हुआ है लोकेशन का इस वाले निशान पर आप क्लिक करेंगे तो आप कहां पर बेटे हुए एक्जेक्ट वहाँ पर आ जाएगा जो यह नीला वाला बिंदू आपको जो दिख रहा है नीला वाला बिंदू आपको लोकेशन रहेगा तो जिसे अपने इसको पास से देख पाएंगे आप अपने खेद पर बेठे हुए यहां पर दूसरी चीज अगर आप जहाँ बेठे हुए वही का खेद नापना है तो यह इस वाले ख्यत को कैसे न आपा जाएगा इस वाले नीचे को ने में तो भाला सैनो सब्सक् まदध करेंगे तो इसमें अपन दूसरे वाले option एरिया पर क्लिक करेंगे, एरिया पर क्लिक करना इसलिए हैं, क्योंकि अपन इपन को शेत्रबल कल्कुलेट करना है, जैसे यह अपन एरिया पर क्लिक करेंगे, दो option हैंगे, Manual और GPS, मेन्यूल में बेठे बेठे कोई भी खेत नाप सकते हैं तो अपन मेन्यूल वाला सिलेक्ट करेंगे GPS मेजूरिंग में आप क्या करेंगे अपन मोबाइल लेके खेत के चारो और तरब घूमना है और अपना खेत नाप जाएगा यह वाला प्रोसेस आपको अगले वाले वीडि और कोने सिलेक्ट करेंगे तो सबसे पहले अपने को पहला कोना चुनना है तो पहला जूम करेंगे ताकि क्या होता है पहला कोना चुनने में आसानी हो जैसे मैंने क्लिक किया पहला पॉइंट लग गया है दूसरा पॉइंट दूसरे कोने पर क्लिक किजिए अगर आपकी मे तक हैं एर कि या खूट रही है या सीधी नहीं आ रही है कहीं ठोड़ा छूट गया है जैसे चारो तरफ से अपनोंने चारो पॉइंट इसके चारो मेर और चारो कोने कवर कर लिए हैं तो यहां अपनों को ऊपर जो आपको यहां दीख रहा होगा एरिया लिखा हुआ रहा है यह जो एरिया लिखा हुआ रहा है यह इस खेत का शेत्र पर लिखा हुआ रहा है यहां पर विशा कर सकते हैं जैसे अपने यहां पर जो नॉर्मली चलता है वह हेक्टर चलता है तो अपन यहां पर देख रहे हैं एडिया इसमें आया है जीरो दस्मलों 468 हेक्टर अब ये 468 हेक्टर ये लगबग एक एकर से उपर जमीन हो रही है एक एकर होता है केपा हैं यहां के Hey पहाँ के उसके वाले को किसिता हैनों ना अपने को आपने को क्या दो कि सबस्केट ना पाजाएगा टोड़ा होिए सबसे पहले जो नीचे कोने में प्लस वाला निशान लगा हुआ है इस पर क्लिक करेंगे धीर एरिया पर सिलेक्ट करेंगे और मैन्यूलमेजणिंग और उप्पर है उसपर हैक्षब करेंगैं फिर अपन को यह वाला खात है तो फोड़ा सा जूम करने से होगा हमको कोने सही से दिख जाएंगे तो पहले look कर रहे हैं पहले कोने पर पर फिर दूसरा point स्प Those एरे और इस प्रकार सेलिक पर यहां पर जैन से थोड़ा सा तीर्चा है तो इसको पर झाली तो इससे में क्या होता है आपको ज्याल से देख अगर पास-पास और से इक करते जाएं उससे क्या आपका सहरा कोब होता जाएगा जाएगा इस तरह और आपको दिक्कत क्या है तो आप इसको वह भी कर सकते हैं और यहां bulky वाली मेड़ सीधी हैं तो इसको हमने यहां पर सिलेक्ट किया चलिए अब देखिए इसमें क्या किया है यहां सब्सक्राइब पकड़ के थोड़ा सा नीचे किसका रहे हैं तो यह आ जाएगे अगर आपको थोड़ा और कम जादा भी करना तो आप एड़स्ट कर सकते हैं ठीक है यह वाला सिलेक् देखा वा वा जो आ रहा है वह आरा है आड़ सो अट्सट हेक्टर 0 8868 हेक्टेर लिए इसको हम बोलेंगे और रहें यह आपकी यह नप कर सकते हैं आप इसके उप्षेंस में आप सकते हैं तो इसको अपनों देखा दोस्तों की करप में टेड़ी हो तो भी आप इसको आपको सबसे आसान सा तरीका स्क्रीन शोट ले लिए इसको रख भी सकते हैं या पर इसमें एक उप्शन भी होता है सेव करने वाला पर सेव करने के लिए इसमें के क्लिक करेंगे तो सेव हो जागा मेजरमेंट ठीक है दोस्तों यह हमने आपको बतायागी कैसे आप घर बैठ यहां पर आपको अंदाज बिल्कुल पढ़ जाएगा कि कौन कितनी जमीन है लगभग कितना है एक्जेक्ट जमीन इससे पता नहीं चल पाएगी 90% एक्यूरसी है इसकी और अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे दोस्तों कि जमीन की इकाई क्या होती नापने की आपको उपयोगी लग रहा हो और आपको अच्छा लगाओ तो इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर जिससे हम आगे आने वाले वीडियो की आपको जानकर यह मिलती रहें धन्यवाद